एक particular question है जो तुम्हें सिखाना चाहूँगा, पहले लिखो question, question तो बाद दूगा, heading डाल दो पहले, heading डालो, force depends on position, force depends on position, तीन सवालों से confidence आजाएगा, force depends on position, एक जाएगा, एक एक पालूंसा तुम्हें सन्वें सिखाना उन्हदार नजाएगा, अपहता रू łatएँ invece आजाता वादाना थे को बादाएगा, यह पहाले, LizGer, इजुम्हें से अप खित собствен और से सूप हृंदाएवागा, अजुमुम्हें सिखाना नूं भॉटते साही है, स जो force है वो position पर depend कर रहा है अगर 1 meter की दूरी पर आओगे तो force 2 newton होगा अगर 2 meter की दूरी पर आओगे तो force 4 newton होगा 3 meter क्योंकि यह x equal to 0 है 3 meter पर आओगे तो force 6 newton होगा मत्दब force constant नहीं है अगर force constant नहीं है तो मैं work f dot s से नहीं काल पाऊंगा f dot ds से निकलवाना पड़ेगा because force is changing एक question की theory मैं से काऊंगा आगे की दूरी तो तुम करोगे question लिखो what is work done by this force what is work done by this force from x 2 meter from x 2 meter 2 6 meter x की value 2 से लेकर 6 तक में work किता हुआ तो यहां force constant नहीं है पले बताओ where is the force forward और motion भी कहां पे हो रहा है आगे exactly आगे तो force और displacement के बीच में किता अंगल है 0 cause 0 will be 1 अब देख हम क्या लिखेंगे small work force के लिखेंगे लिखा 2x यह बताओ यह बताओ अगर यह दूरी x है तो small displacement ds की dx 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 और x लिया हुआ है तो small आगे का displacement क्या होगा dx तो force into हा small displacement dx अब इसको आपने integrate किया और लिम्ट लगाइं 2 meter से लेकर 6 meter तक 2 or 2 cancel हुआ 6 square is 36 so the work done is 32 joules next problem सबस्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्